Hello friends, lighting name बनाने के लिए पहले तो आप कोई कार्डबोर्ड ले लीजिए। मैंने ये Mount Sheet ले रखी है जो फ्रेमिंग के साइड में लगती है, तो ये हार्ड होती है थोड़ी सी कार्डबोर्ड की तरह ही। तो आप इस तरीके से पहले उसमें नेम लिख लीजिए, जिस तरीके से आपको फॉन्ट इसमें स्टाइल देना हो उस तरीके से आप इसमें पहले इसमें बना लीजिए। मैंने इसमें इस तरीके से ड्रॉ कर लिया है और इसकी कटिंग कर दूंगा मैं जितने भी मैंने वर्ड्स लिखे हैं। बस जो आपका फॉन्ट स्टाइल होना चाहिए वो आपस में जुड़ा हुआ होना चाहिए, सेपरेट नहीं होना चाहिए। तो देखिए मैंने इस तरीके से उसकी कटिंग कर ली है और सारे फॉन्ट्स देखिए एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ताकि जो हम लाइट लगाएंगे इसमें वो पूरी एक सिंगल लाइट लगेगी, कोई कट के नहीं लगेगी। तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक एक ही लाइट आनी है। अब हम ले लेंगे एक Mount Sheet, मैंने एक और ले ली है, उसमें मैं सेवन एम एम की मैंने एक लाइन ड्रॉ कर रखी है। तो पतली पतली मैं उसकी स्ट्रिप निकालूंगा जो मुझे नाम के साइड से पेस्ट करनी है। तो आप इस तरीके से उसकी कटिंग कर लीजिए। ये देखिए मैंने एक सेवन एम एम की स्ट्रिप निकाल ली है, जिनको हम इसको देखिए साइड से इसको पेस्ट करेंगे। मैंने कुछ इस तरीके से देखिए लगा रखी है, जिसको आप Fabric Glue से पेस्ट कर सकते हैं। तो सेवन एम एम की मैंने स्ट्रिप इसलिए ले रखी है कि उसके अंदर लाइटिंग थोड़ी सी सही से आ जाएगी। आप जैसा चाहें आप उतनी एम एम बढ़ा सकते हैं या फिर कम कर सकते हैं अपने स्पेस के अकॉर्डिंग, लाइट के अकॉर्डिंग। तो कुछ इस तरीके से देखिए मैं फोल्ड करके उसको पेस्ट कर दूंगा। ऐसा मुझे पूरे ही सारे सिंगल नेम में करना है। कुछ इस तरीके से देखिए स्ट्रिप आ गई है जिसके अंदर लाइट फिट होके अंदर आएगी। बस इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, जब आप स्ट्रिप लगाएं तो काफ़ी फिनिशिंग के हिसाब से लगाएं। थोड़ी बहुत इसमें कहीं-कहीं लाइंस रह जाती हैं, जैसे मैंने जो नीचे का जो बॉर्डर है वो कहीं-कहीं से दिख भी रहा है, जो स्ट्रिप के बाहर से आ रहा है, तो वो मुझे और फिनिशिंग देनी है, जिससे जब हम लाइटिंग बाद में लगाएं तो वो दिक्कत ना आए, थोड़ी सी फिनिशिंग बढ़ जाए। तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगा रोटरी मशीन का। उसके आगे से देखिए सैंड लगा हुआ है, सैंड पेपर का रोल है, तो इसी से मैं पूरी फिनिशिंग दूंगा। और किस तरीके से देनी है आपको फिनिशिंग वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको किस तरीके से यूज़ करना है। कुछ इस तरीके से देखिए जो बाहर जो लाइंस आ रही हैं एक्स्ट्रा, उसको आप इस तरीके से उसको फिनिश कर सकते हैं। थोड़ी स्मूथनेस भी आ जाएगी और जो बाहर निकली है वो प्लेन हो जाएगी, जो सरफेस है उसका वो प्लेन हो जाएगा। अब मैंने ये पूरे में ही फिनिशिंग दे दी है, एक भी कोई लाइन से आपको पीछे से जो दिख रही थी आगे वो अब एक भी नहीं दिखेगी, क्योंकि मैंने काफ़ी उससे फिनिश कर दिया है रोटरी मशीन से। अब इसमें हमें करना है कलर। तो कलर करने के लिए मैं लूँगा स्पार्कलिंग पर्ल कलर्स। ये गोल्डन कलर में है स्पार्कलिंग, जो बीस रुपये की इसकी एम आर पी आती है। तो मैं इसमें गोल्डन कलर अप्लाई कर दूँगा। ये पूरा आपको अंदर और बाहर पूरा साइड में जितने भी हैं मैं पूरा गोल्डन कलर इसमें अप्लाई करूँगा।
तो देखिए गोल्डन कलर कुछ इस तरीके से लुक आया है। मैंने अंदर भी इसलिए किया है कि जब लाइटिंग लगेगी और कुछ बाहर से भी दिखेगा तो अंदर वाइटनेस ना दिखे, इसलिए मैंने अंदर भी गोल्डन कर दिया है और साइड से भी कर दिया है। बस बैक साइड से नहीं करा है क्योंकि मुझे वहाँ पे पेस्ट करना है वुडन में। तो कुछ इस तरीके से आप इसको कलर कर लीजिए। अब कलर करने के बाद देखिए, पहले आप एक कोई ट्रांसपेरेंट पॉली ले लीजिए या फिर ये Transparent Sheet आती है, तो मैं इसके ऊपर रख के पहले एक मेज़रमेंट ले लूँगा। नेम की कटिंग करनी है मुझे, क्योंकि बाद में नेम के ऊपर ही मुझे ये ट्रांसपेरेंट लगानी है जिससे मैं आगे डेकोरेशन कर सकूँ। तो आप इस तरीके से एक पेन ले लीजिए, सीडी मार्कर, और जितने मैंने नेम्स लिखे हैं उसके ऊपर आप इसको ड्रॉ कर लीजिए। कुछ इस तरीके से देखिए, मैं इसमें जितनी भी जो लाइंस आ रही हैं मैं पहले ट्रांसपेरेंट के ऊपर ड्रॉ कर ले रहा हूँ। तो ये देखिए मैंने ये ड्रॉ कर लिया है, जितने भी लाइंस हैं उसकी फिर मैं कटिंग कर दूँगा। ये मैंने सीडी मार्कर से नाम पूरा जितना भी मेरा mayank agarwal arts आ रहा है उसको मैंने ड्रॉ कर लिया है। अब इसकी हम मुझे कटिंग करनी है। तो ये मैंने देखिए कुछ इस तरीके से कटिंग कर ली है। कैमरे में शायद उतना क्लियर नहीं दिख रहा होगा। तो ये मैंने पूरी mayank agarwal arts की कटिंग कर ली है, जो मैं इसके ऊपर से पेस्ट करूँगा। लेकिन उससे पहले मुझे इसके अंदर लाइट फिट करनी है। तो लाइट फिट करने के लिए मैं LED लूँगा। ये आ जाती है LED Light, पाँच मीटर की ये LED Light होती है, वाइट कलर में है ये। तो इसके अंदर मुझे फिट करनी है और साथ में इसका ये एडेप्टर होता है, तो एडेप्टर का कनेक्शन हम थोड़ा सा दूर ही रखते हैं और इसके अंदर हम इसको फिट कर लेते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसके अंदर पूरी फिट आ सकती है। तो जो इसका स्टार्टिंग एरिया है वो मैं एम वाले लेटर से स्टार्ट करूँगा और जो लास्ट में जो एस है वहाँ तक वो एंड हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से मैंने लाइट फिट कर दी है और काफ़ी मुझे इसमें टाइम लग गया था। तो इसमें आप थोड़ी सी सेफ्टी के हिसाब से लाइट को इसके अंदर फिट करिए ताकि लाइट ख़राब ना हो। मतलब आपने पूरी फिटिंग कर दी और लाइट बाद में जले नहीं, तो उसमें आप चेक भी करते रहिए। तो कुछ इस तरीके से आपको फिट करनी है। और मैंने इसके देखिए एस के अंदर से बैक से तार निकाल दिया है। अब जो रह गया है काम हमारा, जो ट्रांसपेरेंट मैंने नेम कटिंग करी थी तो वो मैं इसके ऊपर से पेस्ट कर दूंगा Fabric Glue से, जिससे ये लाइटिंग अंदर हो जाए और बाहर से हमारी ट्रांसपेरेंट रहेगी। कुछ इस तरीके से देखिए मैं पेस्ट कर रहा हूँ। तो इस तरीके से आपको इसके ऊपर से ट्रांसपेरेंट आपको पेस्ट करनी है। बस एग्जैक्ट आपकी वही कटिंग होनी चाहिए जिससे आप पेस्ट कर सकें, और जो एक्स्ट्रा निकलेगी वो आप ट्रांसपेरेंट को कटिंग कर लीजिएगा जिससे फिनिशिंग बनी रहे। और देखिए इस तरीके से ये मैंने ट्रांसपेरेंट लगा दी है, तो काफ़ी फिनिशिंग के साथ आपको ये काम करना है।
अब हमें इसमें लगानी है, देखिए ये आ जाती है बीड्स चेन। तो इस तरीके से हम इसका पूरा जो बॉर्डर है उसमें मैं इसको पेस्ट करूँगा। आप बीड्स चेन का मैं लिंक डाल दूँगा, आप वहाँ ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं या फिर आपको ये लोकल मार्केट में भी मिल जाएगी। तो देखिए इस तरीके से जितना भी बॉर्डर लाइंस आ रही हैं नेम की, मैं वहाँ पे इसको Fabric Glue से ही पेस्ट कर रहा हूँ और ऐसा मुझे पूरे फुल नेम में इसको पेस्ट करना है। और ये आ जाते हैं बीड्स हाफ स्टिकर्स। तो इसको भी मैंने बीच में देखिए एक सिंगल सिंगल लाइन से मैंने पेस्ट कर लिया है। कुछ इस तरीके से आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। लाइट ऑलमोस्ट मैंने ढक दी है ताकि लाइटिंग थोड़ी सी हल्की आए और जो हमारा जो गोल्डन लुक है वो अच्छा शाइन करे, इसलिए मैंने लाइट को थोड़ा सा ढक दिया है इस तरीके से और डेकोरेट कर दिया है ताकि कभी बाई चांस अगर आपकी लाइट वर्क ना भी करे या अगर आपको लाइट नहीं जलानी है तो भी आपका ये नेम अच्छे से डिस्प्ले हो सके, अच्छे से फोकस कर सके। तो कुछ इस तरीके से मैंने इसको डिज़ाइन दिया है। तो देखिए अभी मैंने इसको जलाया नहीं है, तो बगैर जलाए तो देखिए कुछ इस तरीके का इसका लुक आ रहा है और काफ़ी अच्छा लग रहा है कि अगर आपको लाइट नहीं जलानी है तो आप इस तरीके से सिंपल ये लगा सकते हैं। और इसे मैंने अपने शॉप के बैकग्राउंड में इसको पेस्ट कर लिया है। कुछ इस तरीके से मैंने डिस्प्ले बना रखा है। और जितना भी नेम के पीछे आप देख रहे हैं जो डिज़ाइन आ रहा है वुडन लुक में, वो मैंने कार्डबोर्ड से ही बनाया है। वो कोई लकड़ी नहीं है, वो कार्डबोर्ड ही है। तो उसका पूरा मैंने बैकग्राउंड देखिए, जितना भी ये टोटली आप फोटो में देख रहे हैं mayank agarwal arts का जो मैंने अभी बनाया है, आर्टिस्ट जो इसका नीचे लोगो आ रहा है, जो फोटो फ्रेम आ रहे हैं, स्केचेस हैं, और जो बैकग्राउंड है वो टोटली मेरा हैंडमेड वर्क है। तो कुछ इस तरीके से मैंने अपने शॉप के लिए पूरा एक बैकग्राउंड रेडी किया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको लाइटिंग नेम बनाना है तो कुछ इस तरीके से आप बना सकते हैं घर में ही। और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.